दोस्तों, यदि आपका बैंक अकाउंट एसबीआई यानी कि state bank of India में है और आप अपने बैंक अकाउंट का mobile number change करना चाहते हैं, mobile number बदलना चाहते हैं, तो फिर आपको एसबीआई की ब्रांच में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग घर बैठे sbi bank account का mobile number change कर सकते हैं। तो किस तरीक़ा से आप mobile number को चेंज करेंगे, चलिए आपको हम बिल्कुल लाइव प्रोसेस करके दिखाते हैं। दोस्तों, आप गूगल ओपन कर लेंगे और आप यहां पर टाइप करेंगे SBI net banking. आप यहां पर जैसे ही सर्च करेंगे SBI net banking, यहां पर देखिए आ जाएगा SBI login state bank of India. आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग यानी कि नेट बैंकिंग में लॉगिन करने के लिए आ गया है। यदि आपने एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, नेट बैंकिंग को चालू नहीं किया है, तो किस तरह से आप एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन करेंगे, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करके वह वीडियो जरूर देख लीजिए। अब यहाँ पर देखिए डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर है यूजर नेम, तो जो भी आपके इंटरनेट बैंकिंग का यूजर नेम है आप इस बॉक्स में फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पासवर्ड, तो जो भी आपके इंटरनेट बैंकिंग का लॉगिन पासवर्ड है आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा दिया हुआ है, इस कैप्चा को आप इस बॉक्स में फिलअप करेंगे। यदि आपको कैप्चा समझ में नहीं आता है तो आप यहाँ से दूसरा कैप्चा ले सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब आपके बैंक अकाउंट के साथ जो mobile number लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप करेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए हम एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद माय अकाउंट्स एंड प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है प्रोफाइल, आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद माय प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपके इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड है आप यहाँ पर वह फिलअप करेंगे। जब आप इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उस समय आपको प्रोफाइल पासवर्ड बनाने के लिए कहा जाता है, तो जो भी आपका प्रोफाइल पासवर्ड है आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। यहाँ पर प्रोफाइल पासवर्ड फिलअप करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपका डिटेल शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट नेम, यहाँ पर लास्ट नेम, इसके बाद यहाँ पर एड्रेस शो करता है। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है mobile number, तो जो भी आपके बैंक अकाउंट के साथ mobile number लिंक है यहाँ पर शो करता है। और यहाँ पर देख सकते हैं हमारे बैंक अकाउंट के साथ जो mobile number लिंक है उसके लास्ट में वन सेवन डबल वन है। अब यहाँ पर mobile number change करने का दो ऑप्शन दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पर है change mobile number through branch. यदि आप एसबीआई की ब्रांच में जाकर के mobile number को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर change mobile number through branch पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे में दूसरा ऑप्शन दिया गया है change mobile number domestic only through ATM. यदि आप घर बैठे mobile number को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहां पर change mobile number domestic only through ATM पर क्लिक करेंगे। चलिए हम घर बैठे mobile number को चेंज करना चाहते हैं तो हम यहां पर change mobile number domestic only through ATM पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे।
अब यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो जो भी आप बैंक अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर को लिंक करना चाहते हैं आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद नीचे में रीटाइप मोबाइल नंबर, तो जो भी आपने यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप किया है वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ भी फिलअप कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं हम जो मोबाइल नंबर चेंज कर रहे हैं उसके लास्ट में 4891 है। इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर कंफर्म करने के लिए आ गया है तो आप ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर internet banking request approval through ATM, तो आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर है यहाँ पर शो करेगा। यदि आपका एसबीआई में एक से ज्यादा अकाउंट है यानी कि दो अकाउंट है, तो जो भी अकाउंट का आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं आप यहाँ से वह अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आपका एक ही अकाउंट है तो यहाँ पर वह अकाउंट ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए सेलेक्ट हो चुका है। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका एटीएम कार्ड शो करेगा, जो भी एटीएम कार्ड आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है, तो आप यहाँ से एटीएम कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंफर्म पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए एटीएम कार्ड का डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है, तो यहाँ पर है कार्ड होल्डर नेम, तो जो भी आपका नाम है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद जो भी एटीएम कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पिन, तो जो भी एटीएम कार्ड का पिन है आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। जो एटीएम पिन के माध्यम से आप लोग किसी भी एटीएम मशीन में जाकर के पैसा निकालते हैं वह एटीएम पिन आपको यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा दिया गया है इस कैप्चा को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं आ गया है your debit card validation is success. अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही रिफ्रेश करना है। अब यहाँ पर आपने जो नया मोबाइल नंबर फिलअप किया है उस मोबाइल नंबर पर एसबीआई की तरफ से इस तरह का मैसेज सेंड किया जाता है और इसमें देखिए यहाँ पर दिया गया आईआरटीए नंबर, तो यह आईआरटीए नंबर का जरूरत पड़ेगा एसबीआई के एटीएम में। चलिए अब हम एसबीआई के एटीएम चलते हैं और आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। हम एसबीआई के एटीएम में आ चुके हैं। आप अपना एटीएम कार्ड एटीएम मशीन में डालेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद आप यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए हम इंग्लिश पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। इसके बाद सर्विस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर अदर्स पर क्लिक करेंगे। इसके बाद इंटरनेट बैंकिंग रिक्वेस्ट अप्रूवल पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए 10 digit reference number fill up करने के लिए आ गया है, तो जो आपने नया मोबाइल नंबर फिलअप किया है उस मोबाइल नंबर पर एसबीआई की तरफ से मैसेज सेंड किया जाता है। उस मैसेज में I R A T A number लिखा होगा। आप यहाँ पर वह I R A T A number fill up करेंगे। यहाँ पर रेफरेंस नंबर फिलअप करने के बाद प्रेस इफ करेक्ट पर क्लिक करेंगे। एटीएम पिन फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना पिन फिलअप कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए आ गया है, तो इसके बाद आप यस पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपका अकाउंट है, करंट अकाउंट है तो करंट पर क्लिक करेंगे। यदि आपका सेविंग अकाउंट है तो आप यहाँ पर सेविंग पर क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब आपको पर्ची मिल जाएगा और आपका mobile number change हो चुका है। जब आप एसबीआई के atm में सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आपके रजिस्टर्ड mobile number पर इस तरह का मैसेज सेंड किया जाता है, dear customer you have successfully approved your State Bank internet banking request through IRTA। चलिए अब आपको हम यहाँ पर प्रूफ दिखा देते हैं कि हमने जो sbi bank account में mobile number को चेंज किया है वह mobile number change हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो हम एसबीआई की इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन कर लेते हैं। हम एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद माय अकाउंट्स एंड प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद माय प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी हमारा इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड है हम यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है mobile number, तो जो भी आपके बैंक अकाउंट के साथ mobile number लिंक है यहाँ पर वह शो करता है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं mobile number के लास्ट में लिखा है 4891, जो कि पहले मेरे बैंक अकाउंट के साथ जो mobile number लिंक था उसमें आप लोग देखे होंगे mobile number के लास्ट में लिखा था 1711। तो इस तरीका से आप लोग घर बैठे sbi bank account का mobile number को चेंज कर सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। आपके मन में कोई भी सवाल है तो comment जरूर करिएगा, आपके comment का जवाब हम जरूर देंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।